नमस्कार दोस्तों स्वागते दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे के एक और नएव वीडियो में दोस्तों जिसका सबको बेसबरी से इंतिजार था कि दिल्ली से दोसा सेक्षन दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे का कब चालू होगा जो अब पूरी तरह बन चुका है और 12 फरवरी को का निर्मान कार्य पूरा हो गया है प्रदान मंत्री नर्यन मोधित इस खंड को जनता को समर्पित करने दोसा आएंगे गटकरी जन खूट ट्वीट करके इसकी जानकारी दी नांगल राजावतान इस्तीत मीना पंच अथाई में दिल्ली दोसा खंड का पीम मोधि उदगाटन करेंगे पीमो से हरी जन्डी मिलते ही एने चाई उदगाटन की तैयारियों में जूट गया है इसके चालू होने के बाद दोसा से दिल्ली पहुंचने में डेल से दो घंटे लगेंगे इस एक्सप्रेस वे से जैपूर को भी जोड़ा जाएगा इसके लिए बुंदी कुई गाए के अलावा एणिचाई के विबीन जीलों में चल रहे कार्यों का भी उद गाटन करेंगे सुट्रो के अनुसार 12 फरवरी को उदैपूर जालावार श्री गंगा नगर हनुमानगार जीले में चल रहे निर्माल कार्य जो पूरे हो चुके है उनका भी उद गाटन करें लेकिन अभी 228 किलोमेटर बढ़ का पाड़ा तक चालू करेंगे बढ़ का पाड़ा दोसा से लालसोट के बीच है तो थेंक्यू सो मच दोस्तो यही आज की खबर दी जिसमें काफी खुशी वाला महोले कि दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वेजस का सबको काफी समय से इंतिजार था वो अब स्टार्ट होने जा रहा है प्रतम चरण जो प्रतम फेस है वो स्टार्ट होने जा रहा है इसका तो दोस्तो मैं पूरा 12 फरवरी का भी अपडेट दूँगा कि इस प्रकार से क्या उद्गाटन होता है और क्या पूरी न्यूज होती है तो बने रहे हैं चैनल के साथ और ये वीडियो को शेयर करिए ताकि सबको पता चले कि दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वेकप एला फेस ओपन होने वाला है चैनल ये मिलते हैं नए वीडियो में नए अपडेट के साथ तब तक के लिए जाएं वन्दे मातम